अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा होगा कि हमारे प्रधानमंत्री मोदी साहब के द्वारा कर्नाटक की राजधानी बेंगलोर के जो संस्थापक माने जाते हैं nadaprabhu kempegowda की 108 फीट प्रतिमा का अनावरण किया है। 108 फीट की है ये प्रतिमा, ठीक है, और अंठानवे टन ब्रॉन्ज और 120 टन स्टील से मिलकर बनाई गई है। और इसे आप लोग स्क्रीन पर देख भी रहे होंगे, ये प्रधानमंत्री दिखाई दे रहे होंगे। तो एक बार आप लोग कर्नाटक को देख लीजिए, उसके बाद हम लोग इस प्रतिमा के बारे में और इनके बारे में बात करते हैं। देखिए, ये हमारा प्यारा भारत है, कर्नाटक दिखाई दे रहा है, बेंगलोर इसकी राजधानी है। 1 नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था। इसकी सीमा गोवा, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरल से लगती है। यहाँ विधानसभा में एक सौ, विधानसभा में 224 सीटें हैं। विधानसभा में कितनी? 224 सीटें हैं। विधान परिषद में 75 सीटें हैं, राज्यसभा में 12 सीटें हैं, लोकसभा में 28 सीटें हैं। और यहाँ का क्षेत्रफल अगर कर्नाटक का देखें तो 1,91,791 वर्ग किलोमीटर में कर्नाटक फैला हुआ है। यहाँ के वर्तमान में मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई हैं और राज्यपाल थावरचंद गहलोत हैं। जब भी कोई राज्य किसी भी कारण से चर्चा रह, में रहता है तो उसके बारे में एक सामान्य जानकारी रख लिया करिएगा। और इस प्रतिमा को स्टैच्यू ऑफ प्रॉस्पेरिटी कहा जाता है। और आप देखेंगे कि वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स के अनुसार यह किसी शहर के संस्थापक की पहली और सबसे ऊंची कांस्य प्रतिमा है। और प्रसिद्ध मूर्तिकार और पद्म भूषण से सम्मानित राम वनजी सुतार ने प्रतिमा को डिजाइन किया है। और पद्म भूषण की बात करें तो आप देखते हैं कि इससे 1954 से शुरू हुआ था ये पुरस्कार। सुतार ने गुजरात में स्टैच्यू ऑफ यूनिटी, बेंगलोर की विधान सौध में महात्मा गांधी की प्रतिमा का निर्माण भी कराया था। और अनावरण से पहले राज्य भर में 22,000 से अधिक स्थानों से मिट्टी का पवित्र मिट्टी एकत्रित की गई थी और जिसे प्रतिमा के चारों चार टावरों में से एक के नीचे पवित्र मिट्टी की को प्रतीकात्मक रूप से मिलाया गया था। और अगर हम लोग nadaprabhu kempegowda की बात करें तो उनका जन्म 1513 में यलाहंका के पास एक गांव में हुआ था और 16वीं शताब्दी में विजयनगर साम्राज्य के तहत सामंत थे वो। वह लिंगायत, लिंगायतों के बाद कर्नाटक के दूसरे सबसे प्रभावशाली समुदाय वोक्कालिगा समुदाय के एक प्रतिष्ठित व्यक्ति हैं। और उन्होंने कुंडा, कुंडापुरा वर्तमान हेसर घट्टा खट्टा के पास गुरुकुल में 9 वर्ष तक अध्ययन किया था, जहां उन्होंने शासन, मार्शल आर्ट कला की शिक्षा प्राप्त की। और इनकी उपलब्धियों की अगर हम लोग बात करें तो आप देखें उन्हें व्यापक रूप से बेंगलोर कर्नाटक के संस्थापक के रूप में भी स्वीकार किया जाता है और ऐसा माना जाता है कि उन्होंने अपने मंत्री के साथ शिकार करने के दौरान एक नए शहर के विचार की कल्पना की और बाद में प्रस्तावित शहरों के चारों कोनों में मीनारें खड़ी करके इसके क्षेत्र को चिन्हित किया और पेयजल और कृषि की जरूरतों को पूरा करने के लिए शहर में लगभग एक हज़ार झीलों को विकसित करने का श्रेय भी उन्हें दिया जाता है। kempegowda को मुरासु वोक्कालिगा की एक महत्वपूर्ण प्रथा वांदी दीवारू के नाम से प्रचलित एक रिवाज के दौरान एक अविवाहित महिला के बाएं हाथ की उंगली काटने की प्रथा को खत्म करने का श्रेय भी दिया जाता है। पहले आप देखते हैं कि बहुत सारी प्रथाएं थीं, सती प्रथा, दुनिया भर की प्रथाएं। इनकी अगर मौत की बात करें तो छप्पन वर्ष तक शासन करने के बाद पंद्रह सौ उनहत्तर में इनकी मृत्यु हो गई थी। और आप देखेंगे, क्या देखेंगे, राज्य सरकार ने कई महत्वपूर्ण स्थलों का नाम उनके नाम पर रखा है, जैसे kempegowda अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, kempegowda bus stand, nadaprabhu Kempegowda metro station भी देखने को मिलता है। और देश की राजनीति भी आप देखते हैं उसी में शामिल हो जाती है। एक बड़ा समुदाय है कर्नाटक में, तो कई विधानसभा सीटों पर एक महत्वपूर्ण निर्णायक वोट बैंक भी है, तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। इस तरह के व्यक्ति का जब भी चर्चा होती है तो उसके बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर रख लीजिएगा, ठीक है।